Dear student, we have to discuss about the overlapping crisis. हम इससे पहले बात कर रहे थे, हमने क्लाइमेट चेंज के ऊपर भी बात कर, कर दी, हमने ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर भी गुफ्तगू की। हम बात करें ओवरलैपिंग सर्कल्स जो हैं इनके ऊपर हम डिस्कस कर रहे हैं और इसके ऊपर जो हमारा फोकस है और हम वो चीज़ बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जहाँ पे बात करते हैं क्लाइमेट चेंज की, जहाँ पे बात करते हैं इकोनॉमिक्स की, अब हमने डिस्कस करना है पॉवर्टी एलिवेशन की और हमने डिस्कस करना है हमारी जो इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है, हमने उसको डिस्कस करना है, जिसके अंदर हमने जितने भी हमारे जो चैलेंजिंग्स थे, जिनके अंदर हमने क्लाइमेट की बात की, पॉवर्टी एलिवेशन की बात की, डाइवर्सिटी की बात की, हमने उसके बाद यहाँ पे जो डिस्कस किया है वो है इनइक्वलिटीज़। जब हम ग्लोबली कोऑपरेशन पार्टनरशिप की बात करते हैं तो यहाँ पे भी इनइक्वलिटीज़ हैं और वो इनइक्वलिटीज़ किस वजह से हैं? वो इनइक्वलिटीज़ कहीं पे कहा जाता है, मैं उसके ऊपर कोई स्टेटमेंट, स्वीप स्टेटमेंट नहीं देना चाहता, रिलीजन की वजह, कहीं पे कल्चर पैरामीटर्स की वजह, कि हमारे पास कुछ ममालिक कुछ ममालिक को ज़्यादा फैसिलिटेट करते हैं और कुछ ममालिक कुछ ममालिक को कम फैसिलिटेट करते हैं। मैं यहाँ पर ना तो किसी मुल्क का नाम लेना चाहता हूँ डेवलपिंग कंट्रीज़ का, ना ही किसी डेवलप कंट्री का नाम लेना चाहता हूँ, लेकिन ये एक जो वर्ल्ड वाइड एक इनइक्वलिटी एग्जिस्ट करती है और वो इनइक्वलिटीज इस इस लिहाज से एग्जिस्ट करती है कि हमने जो पार्टनरशिप बनाई है और हमने जो अपना एजेंडा बनाया है जिसमें हमने ग्लोबल कॉपरेशन की बात करते हैं, तो वो जो ग्लोबल कॉपरेशन है वो किसी जगह पे होता नज़र आता है और किसी जगह पे होता हुआ नज़र नहीं आता।
हम अगर ओवरलैपिंग सर्कल के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो हमने फ्रॉम द फर्स्ट हमने ये गुफ्तगू की कि देखें, अमीर आदमी जो है वो क्लाइमेट से भी बच जाता है, गरीब आदमी के ऊपर असरात होते हैं। इसी तरीके से बहुत से डेवलप कंट्री जो है उनके ऊपर किसी चीज़ों के असरात कम मुरतब होते हैं। बिल्कुल उसी मिसाल में लेके आए, उसी अक्स में लेके आए, अमीर और गरीब के अक्स में, तो आपको डेवलप और डेवलपिंग के कॉन्सेप्ट में समझ आ जाएगी। मैं अगर उसी मिसाल को सामने लेके आऊं और फिर आपको इसमें एक्सप्लेन करूं डेवलप में और डेवलपिंग में, तो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। हमने कहा क्लाइमेट चेंज के असरात मुरतब हो रहे हैं। मैंने आपको उसके अंदर एक एग्जांपल दी। हमने कहा कि एक शख्स जिसके पास पैसा है वो एक अच्छी लग्जरियस गाड़ी की से टेम्परेचर को भी कंट्रोल कर सकता है और पोल्यूशन को भी कंट्रोल कर सकता है। गरीब शख्स ना तो टेम्परेचर कंट्रोल कर सकता है, एक्सट्रीम वेदर कंट्रोल कर सकता है, ना पोल्यूशन कंट्रोल कर सकता है। इसी को आप डेवलप कंट्री की तरफ लेके आए। डेवलप कंट्री के पास इतने रिसोर्सेज मौजूद हैं कि वो इन चेंजेस के लिए इनके असरात को एब्जॉर्व करने की सलाहियत रखते हैं। भाई अमेरिका की बात ले लें, अमेरिका की इकोनॉमी स्ट्रांग है। किसी डेवलप कंट्री की बात ले लें, बरतानिया की बात ले लें, उनकी इकोनॉमी स्ट्रांग है। अगर दूसरे लफ्ज़ों में हम ये बात करें कि अगर उनके ऊपर इसके असरात मुरतब होते हैं तो उनको उसको एब्जॉर्ब करने की सलाहियत उनके पास ज़्यादा है। अब डेवलपिंग कंट्री की बात ले लें, क्योंकि इस वक्त हम बात करें कंट्री लेवल्स की, तो डेवलपिंग कंट्री को उस असरात से एब्जॉर्ब करने की सलाहियत कम है। बिल्कुल उसी मिसाल के तहत, गाड़ी वाली मिसाल के तहत कि उन्होंने टेम्परेचर को कंट्रोल कर लिया, पोल्यूशन को कंट्रोल कर लिया और गरीब शख्स ने नहीं कंट्रोल किया। तो अगर हम इस इनइक्वलिटीज़ को in the line of the developing और डेवलप कंट्री के मैटर में देखें तो वहाँ पे भी हमें ओवरलैपिंग सर्कल नज़र आएगा कि इसके असरात डेवलपिंग पर ज़्यादा मुरतब हो रहे हैं और डेवलप पर उसके असरात कम मुरतब हो रहे हैं।